The PATNG में आप सभी का स्वागत है। आज आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि सिद्धार्थ विश्वविद्यालय कपिलवस्तु सिद्धार्थनगर की ओर से एक नया सूचना जारी किया गया है, यानी सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी की ओर से एक नया सूचना जारी किया गया जो कि सभी छात्रों के लिए अहम है, जो भी सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने वाले हैं या जो भी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट जो कि सेकेंड ईयर में जा चुके हैं, जिन्हें कि प्रमोट कर दिया गया है। इसके अलावा जो सेकेंड ईयर के स्टूडेंट थे जो कि थर्ड ईयर में जा चुके हैं, उन्हें भी प्रमोट कर दिया गया है। तो आप सभी लोगों के छात्रवृत्ति को लेकर बेहद अहम जानकारी दी जा रही है। तो इसमें पूरी जानकारी क्या है आपको ये बताते हैं। लेकिन आपका सवाल होगा कि अभी तक तो आपका एडमिशन ही नहीं हुए, अभी तक आपके प्रमोशन वाला रिजल्ट ही नहीं जारी किया गया है, तो आप कब अपनी छात्रवृत्ति के लिए अप्लाई करेंगे? देखिए, आपके प्रमोशन के रिजल्ट कब तक आ सकते हैं, तो ये अब धीरे धीरे यूनिवर्सिटियों के रिजल्ट आने शुरू हो चुके हैं। ए यूनिवर्सिटी की ओर से जो प्रमोट किया गया था उसको भी रिजल्ट जारी कर दिया गया, तो सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी की ओर से भी जल्द आपके प्रमोशन के रिजल्ट जारी हो सकते हैं। तो आपके एडमिशन कब तक होंगे? देखिए, एडमिशन को लेकर यूनिवर्सिटी के ऊपर निर्भर करता है कि वो अपने एडमिशन कब तक करवाते हैं और किस तरह से करवाते हैं। लेकिन जब भी आपके एडमिशन होंगे तब आपके एडमिशन होंगे, लेकिन छात्रवृत्ति का अप्लाई करना तो वो तय है कि आप अपनी छात्रवृत्ति के अप्लाई तो करेंगे ही 2020 और 21 में आप छात्रवृत्ति के लिए। तो आपकी अगर आप छात्रवृत्ति के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको कुछ खास बातों का ध्यान रखना। अगर आप इन गलतियों को करते हैं तो आपकी छात्रवृत्ति भरने का आपको मौका ही नहीं दिया जाएगा। तो इसी के संबंध में यहाँ पे पूरी जानकारी दी गई है। तो बताते हैं कि पूरी जानकारी क्या दी गई है कि वित्त वर्ष 2020 और 21 से भारत सरकार, राज्य सरकार द्वारा छात्रवृत्ति योजना अंतर्गत छात्र छात्राओं के आधार नंबर का ऑथेंटिकेशन होने के पश्चात ही ऑनलाइन आवेदन किया जाने की व्यवस्था की जा रही है। इस व्यवस्था में छात्रों के आधार नंबर, छात्र का नाम, पति पिता का नाम, लिंग, जन्म तिथि का मिलान भारत विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी जो आपका आधार कार्ड होता है उससे ऑनलाइन कराया जाएगा। उक्त डाटा का आधार कार्ड से मिलान होने के पश्चात छात्रों का आवेदन पत्र छात्र स्तर से ऑनलाइन फाइनल सबमिट हो सकेगा। आधार कार्ड में उक्त विवरण को कदापि डाटा गलत हो सकते हैं, जिनके शुद्धिकरण कराए जाने की आवश्यकता छात्रों को होगी। इस संबंध में छात्रों को उनके माता पिता, शिक्षा संस्थानों को जागरूक किया जाना आवश्यक है, ताकि यदि आधार कार्ड में कोई भी गलत डाटा या उसके संबंधित आधार कार्ड कार्यालय से समय अंतर्गत शुद्ध करवा लिया जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो आपको पूरी जानकारी दी गई है, इस पर आपके आधार कार्ड विशेष मायने रखते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आगे क्या जानकारी दी गई आपको ये भी बताते हैं, फिर उसके बाद पूरी जानकारी बताते हैं कि क्या बात कही गई है कि चालू वित्त वर्ष यानी 2020 और 21 से आधार कार्ड बेस्ड भुगतान की प्रक्रिया प्रारंभ की जानी है। इस हेतु आधार कार्ड बेस्ड भुगतान की प्रक्रिया के अंतर्गत छात्र छात्राओं के आधार नंबर से लिंक सीट बैंक खाते में छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति की धनराशि अंतर्गत की जाने की प्रस्तावित है। इसलिए छात्र छात्राओं द्वारा भरे आधार नंबर, छात्र का नाम, पति पिता का नाम, लिंक, जन्म तिथि का सत्यापन होने के पश्चात आधार नंबर से लिंक मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जाएगा। उक्त ओटीपी के आवेदन पत्र में भरने के उपरांत द्वारा छात्रों द्वारा ऑनलाइन आवेदन सबमिट किया जा सकेगा। तो यहाँ पे देखिए जो खास बातें जो यहाँ पे कही गई हैं कि आपका जो इस बार आधार कार्ड है वो विशेष मायने रखता है। आपका आधार कार्ड तो सबसे पहली बात की जिसमें आपका पैसा आना है, जो आप बैंक खाता देंगे वो आपका आधार से लिंक होना चाहिए, यानी जो आपका बैंक खाता है वो आपका आधार से लिंक हो।
इसके अलावा जो आपके नाम है वो आपकी हाई स्कूल के नाम से मैच होना चाहिए, यानी जो हाई स्कूल में जो आप स्पेलिंग है वही आपके आधार कार्ड में होनी चाहिए, उसमें कोई भी गलती ना हो। इसके अलावा अगर आपकी जन्मतिथि में किस तरह की कोई भी गलती होती है तो वो आप ठीक करवा लें। इसके अलावा आधार नंबर, उसके बाद आधार कार्ड बनवाते वक्त आपको अपना मोबाइल नंबर देना होता है, तो उस मोबाइल नंबर पे ही ओटीपी भेजा जाएगा। तो आप उस नंबर का भी खास ख्याल रखें। अगर आपको वो नंबर बंद हो चुका है तो आप उसमें नया नंबर ऐड करवा लें। आप जाके आधार कार्ड का जो कार्यालय होता है उस पर जाके जो भी गलती है आप उसको सुधार करवा लें। देखिए, इस बार आपका आधार कार्ड विशेष मायने रखता है, क्योंकि आपका जो आधार कार्ड होगा वो आपको आवेदन करते समय ही आपके आधार कार्ड का मिलान कर लिया जाएगा। उसके बाद ही आपके जो आधार कार्ड से जो लिंक जो मोबाइल नंबर होगा उस पर ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को आपको फिल करने के बाद ही आप अपने फॉर्म को फाइनली सबमिट कर पाएंगे। अगर ओटीपी नहीं आता है तो आप फॉर्म को ही सबमिट नहीं कर पाएंगे। अगर आपका फॉर्म ही सबमिट नहीं होता है तो आपकी छात्रवृत्ति आने की बात तो दूर की है, आपकी छात्रवृत्ति ही नहीं दी जाएगी। इसके अलावा तो देखिए यहाँ पे कुछ खास बातें भी कही गई, आपको ये भी बताते हैं कि सभी छात्रों के पास आधार कार्ड उपलब्ध होना चाहिए। जिन छात्रों के पास आधार कार्ड नहीं है वो प्रत्येक दशा में आधार कार्ड बनवा लें। जिन छात्रों के पास आधार कार्ड उपलब्ध है वो आधार नंबर को अपने मोबाइल नंबर, राष्ट्रीयकृत निजी ग्रामीण बैंक खाते में खुले बैंक खाते से लिंक या फिर सीट करा लेना चाहिए। हाई स्कूल अंक प्रमाण पत्र में अपने नाम तथा अपने माता पिता पति के नाम के अनुरूप ही आधार कार्ड में अपने माता पिता पति का नाम अपडेट करा लेना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे और जानकारियाँ दी गई हैं कि हाई स्कूल अंक प्रमाण पत्र में जन्मतिथि को आधार कार्ड से अपडेट करा लेना चाहिए। अतः आपको निर्देशित किया जाता है कि उक्त कार्यों को समांतर्गत क्रियान्वयन हेतु आवश्यक कार्रवाई करना सुनिश्चित करें। तो यहाँ पे देखिए जो खास जो बातें कही गई हैं, आपका इसमें हाई स्कूल का जो प्रमाण पत्र है, जो आपका हाई स्कूल का जो रिजल्ट आता है वो खास मायने रखता है कि उसमें जो आपका नाम है, आपके माता पिता का नाम है या फिर आपने अपने पति का नाम दिया हो तो आपको उन सभी को ठीक करवा लेना है और वही नाम आपको अपने आधार कार्ड में देना है, ताकि वो जब ऑनलाइन आवेदन करते समय जब मिलान की जाए तो उसमें किसी तरह की कोई भी गलती ना हो। अगर आपके आधार कार्ड में कोई भी गलती है तो आप उसको जल्द से जल्द उसको अपडेट करवा लें। तो यहाँ पे पूरी जानकारी आपके स्कॉलरशिप को लेके है और ये सभी के लिए ज़रूरी है और आप इन सभी बातों का खास ख्याल रखें। इसके अलावा इस सूचना को आप अपने और दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उन्हें भी पता चल सके। और ये बात सिर्फ एक यूनिवर्सिटी की नहीं है, आप किसी भी यूनिवर्सिटी की हो, सबके लिए छात्रवृत्ति को लेके एक ही नियम होते हैं और ये सभी के लिए लागू किए जा रहे हैं। तो आप इन्हें अपने और दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपको इसके अलावा आपको स्कॉलरशिप को लेकर कोई भी किसी तरह की कोई समस्या होती है तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिए। अपने एग्जाम को लेकर कोई प्रश्न हो तो आप उसको ज़रूर पूछें। साथ ही आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।